हम यहाँ पे देखेंगे कि hard link क्या है, उसका क्या एडवांटेज है। तो हम विपिन यूज़र की तरह लॉगिन करेंगे और अगर पहले कुछ फाइल्स वगैरह हैं उसको डिलीट कर देंगे और एक फ़ाइल बनाएंगे फ़ाइल वन। तो जैसे ही हम L S minus L I file one करेंगे तो हमें उसका inode के बारे में बता देगा। अब हम क्या करेंगे, नोट करेंगे कि उसका inode क्या है, फिर एक लिंक बनाएंगे एल एन कमांड के साथ फ़ाइल वन। हमने hard link का नाम हार्ड वन लिख रहे हैं, कुछ भी नाम रख सकते थे आप। एक और लिंक क्रिएट करेंगे सेम कमांड के साथ फ़ाइल वन हार्ड टू। तो हम दो hard link बना रहे हैं किसके, फ़ाइल वन के, हार्ड वन और हार्ड टू। तब हम चेक करेंगे एल एस एल आई से कि भाई उनके inode क्या हैं। अब थोड़ा सा सरप्राइज हो जाओगे कि सब जो हैं, चाहे फ़ाइल वन है या हार्ड वन है या हार्ड टू है, सबके क्या है कि सेम inode है। इसका मीनिंग है कि जब हम hard link क्रिएट करते हैं तो वो कोई एडिशनल स्पेस ऑक्यूपाई नहीं करता है। मीन जो भी हम hard link बना रहे हैं वो किसको रेफ़र करते हैं, वो पहले वाले inode को ही रेफ़र करते हैं, कोई नया inode नहीं बनाते हैं। तो इसका मीनिंग जो स्पेस है हार्ड डिस्क की वो एक्स्ट्रा यूज़ नहीं होगी। अब हमने दो hard link क्रिएट कर लिए तो स्पेस वही एक वाली यूज़ हो रही है। तो इसका एडवांटेज क्या होता है कि हमारे से अगर एक्सीडेंटली ओरिजिनल फाइल डिलीट भी हो गई या इनमें से कोई डिलीट भी हो गया, डाटा हमारा फिर भी रहेगा, उसको हम देखेंगे भी। और फिर हम ये करके देखेंगे कि भी अगर हम फ़ाइल वन जिसका हमने hard link बनाया है उसके अंदर थोड़ा सा और डाटा डाल देते हैं तो उससे क्या होगा, क्या ये डाटा हार्ड वन में भी अवेलेबल होगा, हार्ड टू में भी अवेलेबल होगा या नहीं होगा। और हम चेक करेंगे कि जब भी हम ऐड करते हैं तो तो डाटा एक्चुअल में सेव क्या होता है, वो एक inode में जाके सेव हो जाता है, क्योंकि हार्ड वन भी उसी inode को रेफ़र कर रही है, हार्ड टू भी उसी inode को रेफ़र कर रही है। इसका मीनिंग जब हम चाहे कैट वन फाइल को खोल के देखेंगे या कैट हार्ड वन को या हार्ड टू को, सब में क्या हमें क्या आएगा, सेम डाटा ही नज़र आएगा। अब हम और एक जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है देखने वाली, जैसे ही हम एल एस माइनस एल फिर तीनों फाइलों का चेक करेंगे तो वहाँ पे हमें जो नंबर ऑफ़ लिंक है वहाँ पे तीन नज़र आएगा। क्यों? क्योंकि जब हमारे पास जो एक फ़ाइल है और दो hard link किसको रेफ़र कर रहे हैं, सेम inode को रेफ़र कर रहे हैं, इसलिए वहाँ पे तीन नज़र आएगा। अब हम उसको ओरिजिनल फ़ाइल को डिलीट करके देखेंगे ए, कि भाई inode चला जाता है या नहीं चला जाता। पर हम देखेंगे कि inode डिलीट नहीं होता है और हमारी जो काउंटिंग है वो दो पे रह जाती है। इसका मीनिंग हो गया कि जब हम रिमूव कमांड चलाते हैं तो वो क्या कर देता है, नंबर ऑफ़ लिंक को एक कम कर देता है। जब फाइनल वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी तभी inode डिलीट होएगा होगा। अब हमारे केस में जो फाइल जो हमने फ़ाइल वन रिमूव कर दी तो हमारा लिंक काउंट कितने पे रह जाएगा, दो पे रह जाएगा। इसलिए अब हम जब आर एम हार्ड वन करेंगे तो अब एक लिंक वहाँ पे वन शो करेगा अगर हम चेक करेंगे। अब एंड में जब आर एम अब करेंगे, क्योंकि अब जो क्या हो जाएगा वन से ज़ीरो हो जाएगा, तो मीन अब एक्चुअल में वो क्या करेगा, डिलीट करेगा और हमारा जो डाटा है वो वहाँ पे नहीं होगा। तो hard link हमारा एक तरह से हम बैकअप का बैकअप रह गया, कोई ज़्यादा एडिशनल स्पेस भी नहीं यूज़ हुई, तो उसके हमारे पास काम आता है। तो कई बार हम इसको यूज़ करते हैं।